नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है सभी का फिर से ARPIT REASONING YouTube channel पर। अभी तुम्हें SSC GD के मैथ के क्वेश्चंस का हमने रिव्यू दिया है पिछले वीडियो में, और माफ़ी चाहते हैं कि उसमें मेरी आवाज़ नहीं है, लेकिन प्रॉपर आप वीडियो में देख सकते हो कि किस किस चैप्टर से कैसे कैसे क्वेश्चन रहे हैं। पूरा हमने ब्यौरा उस पर दिया है कि जो आज और कल की शिफ्ट में जितना भी पेपर में आया हुआ प्रश्न है उस पर आपको काम करना है। जिसका जीडी का पेपर लगा है उस पर एक बार मेहनत कर लीजिए। जिसके पास दो चार पाँच दिन का टाइम भी है, कल परसों या लगातार कंटिन्यू एग्जाम चलता जा रहा है जिसका आगे तक बारह मार्च तक एग्जाम है, तो वो ध्यान दे लो कि जो रिव्यू आ रहा है मैथ का या किसी भी सब्जेक्ट का, अकॉर्डिंग टू मैं मैथ का बता सकता हूँ पूरा सा, एक एक क्वेश्चन आपके एक एक क्लास नोट्स पे, आपके एक एक जो आपने क्लास किया उस पर फंसा है। और समर्पित अकेडमी के टेलीग्राम चैनल पर जो हमने नोट्स डाले हैं मैथ के, जो भी व्यक्ति जो भी कैंडिडेट्स हमसे नहीं पढ़ता है वो उन नोट्स पे अपना मिला सकता है कि जो भाई या बहन पेपर दे के आ रहे हैं उनसे रिव्यू लीजिए आप। और वही आप समर्पित अकेडमी कल्याणपुर से जो हमने समर्पित अकेडमी टेलीग्राम पे जो मैथ हैंड रिटन नोट्स में डाला है लिख के, उस पर आप मिलान कीजिए। सेम टू सेम वही क्वेश्चन आ रहे हैं, बस डिजिट चेंज है हमारा, लेवल वही है पेपर का। और हमने पिछले वीडियो में तुम्हें यह भी दिया है कि SIMPLIFICATION यानी सरलीकरण के प्रत्येक शिफ्ट में तीन से चार क्वेश्चन आ रहे हैं। तीन से चार क्वेश्चन का मतलब अगर हम नॉर्मल तीन क्वेश्चन भी रख लें तो तीन का दो में गुणा करेंगे छह, छह नंबर हमारे सीधे एक SIMPLIFICATION यानी सरलीकरण जो बोर्ड मास पे आधारित होता है उस पे आ रहे हैं। तो हमने कोशिश की थी पिछले वीडियो में तो प्रत्येक चैप्टर का ब्यौरा देने की। अगर आप समझदार हैं, और मेरी उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे समझदार व्यक्ति हैं, आप वीडियो में देखिए कि उसमें आवाज़ नहीं है, लेकिन आपके लिए पूरा हमने लिखा है कि किस चैप्टर से कितने कितने प्रश्न आ रहे हैं, उस हिसाब पे आप काम कर लीजिए। ठीक, नौकरी SSC GD में सबसे पहले मिलेगी आपको। कोई भी एग्जाम आपका आसपास लगा था या दिया था आपने, वो दिक्कत हुआ है। जीडी का एग्जाम अगर आपने सही से दे लिया, ईमानदारी से दे लिया, तो मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ तुम सबसे पहले नौकरी के हकदार होगे। सबसे पहले तुम अपने जीवन में, अपने समर्पण, अपने आप में, अपने खुशियों, अपने परिवार में और अपने द्वारा देखे गए जितने सपने हैं SSC GD में पूरे कर सकते हो, अगर आप फालतू की चीज़ों से दूर रहे तो। जीडी का पेपर लगा है उस पर ध्यान दे लो। बस आपने अभी यूपीपी का एग्जाम दिया है, उसमें हताशा निराशा भी हुई होगी और कई चीज़ें भी निकल के आई सामने, उस पर ज़्यादा बातचीत ना करते हुए हम केवल तुमसे यही कहना चाहता हूँ कि हमारा एग्जाम एक भी है, एक चीज़ से दुनिया खत्म नहीं हो जाती, ना एक चीज़ से हमारा लाइफ खत्म हो जाता है। अगर वो निकल भी गया है, बल्कि हम नहीं कहेंगे भी किसी का निकल गया, उस पर काम चल रहा है, जो होगा तुम्हारे हित के लिए होगा। लेकिन जीडी पे जिसका पेपर लगा है वो प्लीज रिक्वेस्ट है मेरी, जीडी का पेपर मन से दीजिए। आपका पुलिस से पहले इसमें बहुत बढ़िया रिजल्ट आएगा, बहुत जल्दी नौकरी ले जाएँगे। उसमें तब तक जो चलता है चलता रहेगा। सरलीकरण के जो क्वेश्चन आ रहे हैं आपके, हमने टोटल टॉप फाइव क्वेश्चन उठाए हैं जिससे कि आप समझ पाओ और आंसर कर पाओ। इससे लेवल बाहर नहीं है, आपको सीखना पड़ेगा कि पूरी क्वेश्चन में जैसे हमने लिख दिया तो आप यहाँ से कहेंगे छत्तीस में छः का भाग देंगे तो ये बचेगा छः, छः चरंगे छत्तीस, और एक में जब छः माइनस करोगे, एक में जब छः माइनस करोगे तो यहाँ पे बचेगा माइनस का पाँच, माइनस का पाँच, एक में छः माइनस किया माइनस का पाँच, और ये माइनस माइनस आपस में मिलके हो गया प्लस, और प्लस के आगे बचे हैं केवल पाँच, यानी पैंतालीस में पाँच जोड़ दिए तो बन गया पचास। मेरी बात आपके समझ में आनी चाहिए, जैसे हमने क्या समझाया एक बार फिर से रिपीट कर रहे हैं, कम क्वेश्चन है लेकिन हम ये चाहते हैं कि आप कम क्वेश्चनों में आप अपना अच्छे से अच्छा सीख के जाएं कि आपके छह नंबर किसी ने ना मेटे हों और छह नंबर आप अच्छे से करके आएं। इस इक्वेशन को पूरा सोल्व अगर हमने किया, वन माइनस छत्तीस बटे छः, ये छः बना, एक में छः जाएगा माइनस के पाँच हैं, और ये माइनस का माइनस प्लस हो गया, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो गया, पैंतालीस और पाँच हो जाएंगे पचास। सैंतीस में आप पचास माइनस करोगे, सैंतीस में पचास माइनस करोगे तो दस में सात गया तीन, चार में तीन गया एक, यानी माइनस का तेरह बच रहा है यहाँ पे, और माइनस का तेरह बच रहा है तो ये आपने देखा सेवेंटी नाइन पहले था, प्लस और माइनस मिलके माइनस हो गया, माइनस के तेरह, नौ में तीन गया छः, सात में एक गया छः, यानी सिक्सटी सिक्स आपका करेक्ट आंसर है। सिर्फ कैलकुलेशन करनी है आपको, दो नंबर आप बिल्कुल अच्छे से प्राप्त कर सकते हैं, सिर्फ आपको थोड़ा बहुत कैलकुलेशन का नॉलेज है और बोर्ड मास पे आपको थोड़े रूल्स वगैरह पता हो। जैसे दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, दूसरे क्वेश्चन में हमने तुम्हें दिया है कि चालीस, चालीस माइनस ये ब्रैकेट लगा रखा है नब्बे प्लस नब्बे प्लस, ये देखो बार का निशान जहां लगा होता है इनको पहले हम सॉल्व करते हैं। सोलह में आठ गया आठ और आठ का गुणा पांच में कर देंगे चालीस, चालीस और दो और तीन ये जुड़े रखे हैं तो चालीस में दो और तीन जोड़ेंगे तो ये पूरा पा-, पैंतालीस बन जाएगा, और बाकी ब्रैकेट सारे बंद कर दिए हमने। अब हमारा काम है सिर्फ इस ब्रैकेट को खोल देना, चालीस माइनस के नब्बे, ये माइनस चिन्ह अंदर गया तो बन गया माइनस के पैंतालीस। आप ही बताओ मैं चालीस में अगर पैंतालीस हटा दिए जाएं, चालीस में पैंतालीस माइनस कर दें अगर हम, तो आप कहोगे माइनस नब्बे तो लिखा रखा है, चालीस में पैंतालीस माइनस करेंगे तो माइनस का पाँच बचेगा, और माइनस के नब्बे और माइनस के पाँच मिलके बन गए माइनस के नाइन्टी फाइव। माइनस के नाइन्टी फाइव आपका आंसर है। विश्वास कीजिए जिसका कल पेपर है या आने वाले आगामी जो भी डेटें आपकी हैं, इसी वीडियो से आपके छह नंबर प्राप्त होंगे सिर्फ इस छोटी सी वीडियो पे। बस आपको रूल्स पता होने चाहिए कि वार का निशान लगाए तो सोलह में आठ जाएगा, पहले इसको हम सोल्व करेंगे तो आठ बचा है, आठ में पांच का गुणा करेंगे, आठ पंचे चालीस। अभी इतना इक्वेशन पूरा चालीस बना रहा था, चालीस में ये पांच जोड़ दिए पैंतालीस, और पूरा ये देखो लिख दिया हमने पैंतालीस, और फिर हमने सोल्व कर दिया। आगे देखो क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब भी आपको देना और सीखना है कि बताए किसका क्या रहता है। और जितने क्वेश्चन हम लिख रहे हैं इनको एक बार तुम भी कोशिश करना कि हम लगा पा रहे थे कि नहीं। लास्ट में ये लिखा रखा है डिवाइडेशन दस, ये दस है यहाँ पे, चौबीस में गुणे तीन, चौबीस में गुणे तीन यानी बहत्तर लिख सकते थे इसको हम, सेवेंटी टू, इसको लिख सकते हैं बहत्तर। चौबीस में गुणे तीन किए गए तो हमने आंसर इसका कर दिया बहत्तर माइनस का। अब ये गुणा आगे की ओर जा रहा है, आगे की ओर गुणा जा रहा है तो एक में पांच का गुणा करेंगे, यह है पांच बटा तीन, पांच बटा तीन। इस ब्रैकेट को खोला हमने, अभी हमारे पास मझिला कोष्टक है, मझिला कोष्टक से पहले हमने देखा कि ये माइनस का पांच तो है हमारे पास, लेकिन पांच में दो गया तीन बचा, यहाँ पे तीन बचा और तीन के तुरंत बाद भाग का निशान है बटे दस, तीन बटे दस हो गया। तीन बटे दस होते ही ब्रैकेट सारा आपने सॉल्व कर लिया, माइनस का पांच, पांच में दो गया तीन, तीन के बटे दस, पांच से आपने दस काटा दो टाइम्स, यानी हमारे पास फिर इक्वेशन अभी लिखी रखी है बहत्तर माइनस पांच बटा तीन गुणे, यहाँ पे माइनस, ये देखो माइनस वाला जब इसके साथ आ जाएगा ये प्लस बन जाएगा, और ये लिखा रखा है तीन बटे दो, तीन से तीन हटा दिए पांच बटा दो, यानी बहत्तर में केवल जोड़ा गया है पांच बटा दो, पांच बटा दो होता है ढाई, पांच बटा दो होता है ढाई, बहत्तर में दो जोड़ा चौहत्तर दशमलव पाँच, योर आंसर चौहत्तर दशमलव पाँच, सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव। बिल्कुल छोटे से क्वेश्चंस और छोटी सी सोच रखनी है आपको, छोटी सी सोच ये रखनी है कि कम लेकिन अच्छा हम पढ़ के जाएंगे और वहां बड़ा काम करके आएंगे। छोटी सी सोच का मतलब मानसिकता हमारी छोटी लेकिन सोच बहुत बड़ी है। इस क्वेश्चन को लेके छह अंक हम प्राप्त करेंगे। आइए चार नंबर पे देखिए क्या हमने किया है। चारों पांच टाइप हमने अलग अलग से लिख दी है जिससे आपको दिक्कत ना होनी चाहिए। चार नंबर का आंसर क्या करना हमें, पूरी क्वेश्चन में हमें ऑफ, जैसे ऑफ मिलेगा तो ऑफ वाला पोर्शन पहले हम सॉल्व करेंगे। जैसे तिरसठ माइनस, अब गलती हमारी ये हो जाती है माइनस माइनस यहाँ पे प्लस कर दिया जाता है, ये प्लस नहीं करेंगे, माइनस इसके ही साथ रहेगा अभी क्योंकि ये अंदर जा रहा है। जैसे इसको हमने किया आठ चार बारह, बारह और दो चौदह, ये चौदह माइनस के हैं, इनको आपने लिख लिया। अब डिवाइडेशन में भाग ये है, भाग, भाग के तुरंत बाद तीन ऑफ है, तीन के बाद ऑफ लगा, तो ऑफ ये कहना चाहता है कि अगली संख्या जितनी भी होगी वो इसके साथ पहले गुणा करके लिख लीजिए, अगली संख्या जितनी भी होगी पूरी गुणा करके लिख लीजिए, फिर उसको सॉल्व करेंगे आप लोग। जैसे दो का एक में गुणा किया, दो एकम दो, माइनस माइनस प्लस रहा, पांच और दो सात, यहाँ पे बना है पूरा सात, सात का तीन में, क्योंकि ऑफ है तो सात का तीन में गुणा करोगे तो तीन के बाद, जैसे भाग के बाद तीन और ऑफ है, ऑफ के बाद इसका मतलब ये पूरा गुणा हो जाएगा, तीन में गुणा हो जाएगा सात का, तो पूरा आप एकदम लिखोगे तीन में गुणा सात का मतलब है तीन सते इक्कीस, क्योंकि यहाँ पे ऑफ है तो इक्कीस पूरा आप एक साथ लिखेंगे, इक्कीस पूरा एक साथ लिखेंगे। देखो तिरसठ माइनस का, अब ये माइनस माइनस प्लस अभी भी ना कर देना क्योंकि माइनस वाला कह रहा हमें आगे तक जाना है कोष्टक में, पहले वाले समय कोई मतलब नहीं, तो चौदह तिया बयालीस, माइनस माइनस प्लस बयालीस, अब ये बयालीस हो गया, पहले माइनस लिखा रखा था वो हमने लिखा रहने दिया, बटे इसके नीचे पूरा आएगा तीन नहीं आएगा, पूरा आएगा तीन सते इक्कीस, क्योंकि यहाँ पे था ऑफ, ऑफ वाला पूरा हम लेते हैं तीन सते इक्कीस, तो इक्कीस बयालीस इसको काटेंगे, इक्कीस दूना बयालीस, तिरसठ में माइनस जब दो करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा इकसठ, sixty one, sixty one correct answer. Question number पांच, क्वेश्चन नंबर पाँच का जवाब दे सकते हैं आप लोग और देख सकते हैं, क्योंकि बहुत ही अच्छे क्वेश्चन, वैरायटी के क्वेश्चन हमने लिखे हैं, कम समय में आप अधिक से अधिक सीख सकते हैं। अब यहाँ पे हमने जैसे ऑफ लिख दिया, ऑफ का मतलब होता है जैसे हमने पहले लिखा तीन बटा पाँच, तीन बटे पाँच के बाद गुणा तो है, लेकिन यह ध्यान रखना गुणा तीन बटा दो के साथ नहीं होगा। अगर इसके बीच में ये ऑफ आ गया तो ये पूरा उठाओगे आप, पूरा उठाओगे। तीन में पाँच का गुणा किया, तीन पचे पंद्रह बट्टे नीचे हो जाएगा दो तिया छह। अब इस भाग को हम चेंज कर देंगे गुणे में, और भाग को जब गुणे में चेंज करते हैं तो उलट जाती है संख्या, दो बटा तीन है तो हो जाएगी तीन बटा दो अपॉन। यहाँ पे देखो ऑफ लगा है इनके बीच में, ये देखो ऑफ लगा है, तो हम कहेंगे ये पूरी संख्या लिखेंगे आप दो एकम दो बटे पांच दिए पंद्रह, दो बटे पंद्रह, और भाग का हमने गुणा बदल दिया, अब दो बटा तीन हमारा हो जाएगा तीन बटा दो, और गुणे में लिखा रखा है पांच बटे तीन। बस चीजें काट दीजिए, आपका आंसर आ गया। क्या क्या कट रहा है हमें देखते ही काटना, जैसे हम कहें पांच दिए पंद्रह और तीन दूना छह, तीन दूना छह, ऊपर हमारे पास जो जो बचा है, जैसे हम यहाँ से कहेंगे तीन से काटेंगे, तीन पच्चे पंद्रह, ये पांच से कट गया, और पांच से ये हम पांच काट सकते हैं, दो से ये दो काट सकते हैं, जैसा जो बचा रखा वैसे हम लिख रहे हैं। इस लकीर के ऊपर वाली संख्या हमारी लिखी रखी है तीन तिरके नौ, नौ के बटे नौ के बटे दो दूना चार, यानी ऊपर लिखा रखा है नौ के बटे चार, बटे चार नीचे लिख दिया हमने। और यहाँ पे देखो पूरी क्वेश्चन में हमने देखा यहाँ पे क्या क्या बच रहा है, कुछ दिखा हमें बचा हुआ, ऊपर सारी संख्याएं कट गई, सिर्फ नीचे दिखा हमें तीन, तो ये ऐसा रहा होगा एक बटे तीन, एक यहाँ रहा होगा बटे तीन, तीन जाएगा ऊपर, तीन ऊपर चला जाएगा तो ये बन जाएगा नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस बटे चार आपका आंसर है। सत्ताईस बटे चार को आप तोड़ फोड़ सकते हो, चार सते अट्ठाईस, यानी ये छः, चार छंगे चौबीस, तीन बचा दशमलव लगाया, चार सते अट्ठाईस और चार पंचे बीस, छः दशमलव सात पाँच आपका आंसर है। तो उम्मीद करते हैं कि तुम लोग सही से चीजें सीख के जाओगे और अपना क्वेश्चन लेवल पूरा करके जाओगे SSC GD में। सरलीकरण चैप्टर के हमने पांच क्वेश्चन तुम्हें इस वजह से समझाए हैं कि प्रत्येक शिफ्ट में अभी तक हमने चेक किया सरलीकरण के आपके तीन से चार क्वेश्चन आ रहे हैं। नॉर्मल तीन क्वेश्चन हमने उठा लिए तो तीन क्वेश्चन का मतलब है आप अंक प्राप्त करके आए छह, तीन क्वेश्चन का मतलब आप अंक प्राप्त करके आए हो छह। ये तीन प्रश्न अगर आपने सही कर दिए तो आपने छह अंक प्राप्त कर लिए हैं। इसी प्रकार आप profit and loss, profit and loss से दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन प्राप्त कर रहे हैं। दो क्वेश्चन का मतलब है आप चार अंक यहां से प्राप्त कर लेंगे। एक डिस्काउंट से आ रहा है, एक डिस्काउंट से आ रहा है, एक क्वेश्चन आपका डिस्काउंट से आ रहा है। और आपका टाइम एंड वर्क और अच्छे से देख के जाइए, टाइम एंड वर्क के आपके दो से तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, टाइम एंड वर्क के दो से तीन नॉर्मल आपके क्वेश्चन आ रहे हैं एमडीएच पे आधारित, जितने एमडीएच पे आधारित हैं वो क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। और हाँ, मेंसुरेशन, मेंसुरेशन पे आपके दो क्वेश्चन सीधे सीधे फंस रहे हैं, दो से तीन भी आ रहे हैं। मेंसुरेशन में आपका सीधा फार्मूला वेस्ट आ रहा है, फार्मूला वेस्ट। आपने फार्मूला अगर पढ़ लिए हैं तो आंसर आपको पता होना चाहिए। जैसे फार्मूला वेस्ट अभी आपका आया है बेलन का गोला और घन, बेलन गोला घन, इस टाइप के क्वेश्चन आ चुके हैं। बेलन का वक्र पृष्ठ पूछा गया था, गोला का आयतन पूछा गया था और घन के आयतन के बारे में बात की गई थी। तो अगर आप हल्के हल्के से टॉपिक देखते ही रहिए तब भी आप खेल खेल जाएंगे मैथ में। चौदह से पंद्रह क्वेश्चन तो आप यूं ही कर जाएंगे। ध्यान रखना, सबसे ज़्यादा लिमिटेशन आ रहा है आपका सरलीकरण से, इसी वजह से हमने पांच वीडियो, पांच प्रश्न आपके पास अवेलेबल कर दिए कि ये जाते वक्त आप इनको भी देख लोगे सही से तो आपके छह अंक प्राप्त हो जाएंगे। प्रत्येक परसेंटेज से, जैसे प्रतिशत, परसेंटेज से आपके आ रहे हैं दो क्वेश्चन और नॉर्मल से आ रहे हैं, और उस पर अनुपात, अनुपात पे अच्छा क्वेश्चन आ रहा है, रेशियो, रेशियो पे आपका एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन बन रहा है, एक से एक या दो क्वेश्चन आ रहे हैं। एवरेज, औसत, औसत पे आपका एक क्वेश्चन बन रहा है सीधा। तैंतीस से कम सभी अभाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए, तैतालीस से कम सभी अभाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए, और औसत बराबर तुम जानते हो सभी संख्याओं का योग बटे कितनी संख्या है। एक आपका आ रहा है ट्रेन वाला, train time speed and distance से एक आ रहा, ट्रेन का एक आ रहा सीधा कि विपरीत चल रही है एक दूसरे की, एक इधर से आ रही है एक उधर से आ रही, तो बताइए कितने समय में एक दूसरे से मिलेंगे, इस टाइप का थोड़ा बहुत। और इस पे तुम दूरी बराबर याद रखना, दूरी बराबर चाल गुणे समय, दूरी बराबर चाल गुणे समय पे आधारित प्रश्न ऐसे हैं। सिंपल सा फंडा हम तुम्हें बता रहे हैं कि हमने पूरी पीडीएफ शेयर कर रखी है, सिर्फ आप उनका रिवीजन करके जाइए। ज्यादा बहकावे में, ज्यादा नौटंकी, ज्यादा ड्रामे में ना पड़िए। तुम्हारा कैरियर, तुम्हारा फोकस होना चाहिए, सिर्फ तुम्हारा होना चाहिए। सही गलत का फायदा दूसरा तुम्हें बताए, सही गलत का अंदाजा तुम्हें खुद होना चाहिए, क्या सही है क्या गलत है। आप समर्पित अकेडमी के टेलीग्राम पे जाइए, नोट्स हैंड रिटन मेरे द्वारा तैयार किए गए, उन पे फोकस कीजिए और देखिए कि एग्जाम में आप कितना फायदा उठाते हो। वादा करते हैं बीस में बीस आप छाप के आओगे, और करके आ रहे हैं लड़के, हमें रिव्यू बराबर दे रहे हैं, बराबर रिव्यू हमारे पास आ रहा है। मैथ का रिव्यू पूरा टाइम एंड वर्क से हमने बोला था, एमडीएच कॉन्सेप्ट आ रहा है ये, और ऐसा भी आ रहा है चार आदमी किसी काम को पांच दिन में करते हैं। कंपाउंड इंटरेस्ट और सीआई एसआई से आपके सीआई और एसआई से एक एक क्वेश्चन आ रहे हैं जो डायरेक्टली दोनों को चैप्टर से मिला के दो हो गए। सीआई से मूलधन दे दिया, समय दे दिया, टाइम दे दिया, तो कह रहा है चक्रवृद्धि ब्याज बताइए। और साधारण ब्याज से कह रहा है कि कोई धनराशि इतने वर्षों में इतने गुनी हो जाती है, तो इतने वर्षों में इतनी, तो वो धनराशि कितनी थी। या दूसरा ये टाइप आया कि कोई धनराशि इन वर्षों में अपने आप की इतने गुनी हुई है, तो बताइए कितने वर्षों में ये अपने आप की इतने गुने हो जाएगी। ये सब तुमने पढ़ा है, ठीक है। अनुपात का बिल्कुल सिंपल सा आ रहा है, तृतीय अनुपात, मध्य अनुपात, इन पे क्वेश्चन एक बार रिवीजन कर लेना। चलिए, उम्मीद करते हैं कि आप नोट्स से पढ़ के जाएंगे और हमें जरूर बताएंगे आपने बीस में बीस अटेम्प्ट भी किए और बीस में बीस आपने सही किए। ठीक, जुड़े रहिए अर्पित REASONING और समर्पित अकेडमी के ऑफलाइन चैनल, ऑफलाइन क्लास में। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपको नेक्स्ट टॉपिक के साथ।